नमस्कार, मैं हूं पल्लवी सिंह और आप मेरे साथ देख रहे हैं बॉलीवुड की चटपटी गॉसिप। शुरुआत करेंगे बिग बॉस के साथ। टीवी के most controversial show Bigg Boss 15 का ये दूसरा वीकेंड के बाद था, जिसमें सलमान खान कंटेस्टेंट्स पर काफी भड़के हुए नजर आए। दबंग एक्टर ने मुख्य घर में सभी कंटेस्टेंट्स को बुलाकर उनके बीते हफ्ते के परफॉर्मेंस पर बात की। कंटेस्टेंट्स को सलमान कहते हैं कि वो लोग बिना बात के अग्रेसिव हो रहे हैं, जिसकी कहीं से कहीं तक जरूरत नहीं है। हर बात में शारीरिक बल का इस्तेमाल क्यों किया जा रहा है? ईशान सहगल और मायशा अय्यर के इंटीमेट सीन को लेकर भी इस पूरे हफ्ते खूब चर्चा हुई। ऐसे में सलमान खान ने उन लोगों के रिश्ते पर सवाल खड़ा कर दिया। सलमान खान ने ईशान और मायशा से बोले कि आप लोग सावधान हो जाओ, पता भी है ये सब कैसा दिख रहा है। मायशा ने पूरे हफ्ते घर के नियमों का पालन नहीं किया, जिसके कारण एक्टर उन्हें खूब क्रिटिसाइज करते नजर आए। सलमान खान ने बाथरूम में स्मोकिंग पर भी सवाल खड़े कर दिए और कहा कि जब घर में स्मोकिंग जोन बना हुआ है तो फिर बाथरूम में स्मोकिंग क्यों? इस पूरे हफ्ते जो कंटेस्टेंट सबसे ज्यादा चर्चा में बनी रही वो कोई और नहीं बल्कि अफसाना खान थी। अफसाना खान ने शमिता शेट्टी को गंदी औरत, फ्लॉप स्टार कहा और यही नहीं बल्कि शमिता के हाथों की तुलना भी पोलियो के मरीज से कर दी। सलमान ने अफसाना से कहा कि वो जैसा रिएक्ट कर रही हैं क्या वो ठीक है? तो अफसाना ने खुद को कवर करते हुए कहा, असल जिंदगी में वो बिल्कुल भी वैसी नहीं है। इस बीच हो रहे टोकते हुए सलमान खान ने बोला कि पिछले दो हफ्तों में ये तो हम सबने देख लिया है, आप जो दावा करती हैं वैसी बिल्कुल नहीं करती। अगर आपका ऐसा रवैया रहेगा तो इंडस्ट्री में 25 दिन तक भी नहीं टिक पाएंगी। उसके बाद जय भानुशाली, शमिता शेट्टी, विशाल कोटियन समेत कई अन्य लोगों से भी सलमान ने अफसाना के सेट पैटर्न पर बात की। सलमान खान ने कहा है कि कोई भी इंसान जो अफसाना से करीब होता है वही एक दिन उसका दुश्मन बन जाता है। और dance reality show India's best dancer two का शनिवार से आगाज हो गया है। इस शो को मलाइका अरोड़ा और टेरेंस लुइस और गीता कपूर जज कर रही हैं। पहले ही एपिसोड में ऐसे शानदार कंटेस्टेंट्स देखने को मिले कि तीनों ही जजों की आंखें फटी की फटी रह गई। शो के प्रोमो सोशल मीडिया पर इन दिनों काफी वायरल भी हो रहा है। इसमें इंडियाज बेस्ट डांसर की बेहतरीन कंटेस्टेंट और उनके शानदार डांस की झलक देखने को मिल रही है। इंडियाज बेस्ट डांसर का पहला सीजन भी मलाइका अरोड़ा, गीता कपूर और टेरेंस लुइस ने ही जज किया था। इस शो को काफी पसंद किया गया था और उसी दौरान मलाइका और टेरेंस के डांस वीडियो भी खूब वायरल हुए थे, जिन्हें आज भी बड़े चाव के साथ देखा जाता है। ये सीजन काफी हिट रहा, लिहाजा इसी वजह से अब 2021 में इसके दूसरे सीजन का आगाज किया गया है। इस बार भी इस शो में पिछले सीजन की तरह ही काफी दमदार कंटेस्टेंट्स देखने को मिल रहे हैं। शो की पुरानी वीडियो देखकर एक बात तो साफ है कि इस बार भी शो काफी मजेदार और मस्ती से भरा होने वाला है। पिछले ही सीजन में कुछ समय के लिए मलाइका अरोड़ा और उनकी जगह नोरा फतेही देखी गई थी, जिन्हें बतौर जज काफी पसंद भी किया गया था। और उस दौरान टेरेंस लुइस के साथ उनके डांस के चर्चे भी खूब रहे और उन थ्रोबैक वीडियोस को आज भी खूब देखा जाता है। तो वहीं शो को होस्ट किया था कॉमेडियन भारती सिंह और उनके राइटर और भारती के पति हर्ष लिम्बाचिया ने। इस शो में उन्होंने भी अपनी होस्टिंग से चार चाँद लगा दिए थे, लेकिन इस बार शो को होस्ट भारती और हर्ष नहीं बल्कि जाने माने TV anchor Manish Paul host करेंगे। और शहनाज गिल और दिलजीत दोसांझ की मच अवेटेड फिल्म हौसला रख 15 अक्टूबर यानी दशहरे के दिन रिलीज की जा चुकी है। हौसला रख के पहले दिन की कमाई की सुनकर आपके होश उड़ जाएँगे। ऐसे में ये जानना बेहद जरूरी है कि शहनाज गिल की फिल्म ने पहले दिन कितनी कमाई की। बॉक्स ऑफिस पर हौसला रख ने कई रिकॉर्ड्स तोड़े। इस फिल्म ने पूरे भारत में करीब 2.55 करोड़ की कमाई की है। यही कारण है कि पहले दिन सबसे ज्यादा कमाई करने वाली पंजाबी फिल्म हौसला रख बन चुकी है। ऐसे में पंजाबी फिल्म शादी का कलेक्शन का रिकॉर्ड भी हौसला रख ने तोड़ दिया है। ऐसे में बता दें कि दिल्ली और यूपी में हौसला रख फिल्म ने छियासठ लाख रुपए कमाए, जो कि किसी भी पंजाबी फिल्म की कमाई की तुलना में 90% से ज्यादा है। इसमें कई फिल्में ऐसी भी हैं जो कोरोना काल में रिलीज हुई थी। हौसला रख ने यूपी और दिल्ली में एक नया कीर्तिमान गढ़ा है और इतने बड़े स्तर पर इससे पहले कभी भी किसी पंजाबी फिल्म को दिल्ली में रिलीज नहीं किया गया था। राजस्थान में इस फिल्म ने करीब 6 लाख रुपए कमाए। बाकी फिल्मों ने 7 से 8 लाख का कलेक्शन सर्किटों में किया था। ऐसे में कहा यह जा रहा है कि हौसला रख आने वाले दिनों में दिल्ली में बेहद ही शानदार कमाई कर सकेगी। हौसला रख को दशहरे के बाद एक बड़ा वीकेंड भी मिल रहा है और ऐसे में फिल्म को इसका फायदा बहुत ही ज्यादा होने वाला है। एक रिपोर्ट के अनुसार इस फिल्म को देखने के लिए थिएटर के बाहर दर्शकों की लंबी लाइन देखी गई। ट्रेंड एक्सपर्ट्स कहते हैं कि वीकेंड खत्म होते ही ये फिल्म 6 करोड़ का बिजनेस कर लेगी। और सुपरस्टार हेमा मालिनी हिंदी सिनेमा को नई ऊंचाइयाँ देने के बाद अब एक सफल राजनेता बनकर सामने आई हैं। हेमा मालिनी एक ट्रेंड डांसर भी है और उन्होंने अपने बेटियों को भी ये कला विरासत में दी है। हेमा मालिनी सदाबहार एक्ट्रेस हैं और उन्होंने लाइफ के हर मोड़ पर घर के बाहर निकलकर काम करना जारी रखा। मां बनने के बाद भी हेमा मालिनी ने लगातार एक से एक हिट फिल्में दी। ऐसे में बेटी ईशा देओल ने अपनी पुराने दिनों को याद करते हुए बताया कि जब मां हेमा दूसरे स्टार्स के साथ फिल्मों में काम करती थी तो उन्हें कैसा फील होता था। ईशा देओल बताती हैं कि कई बार वो अपनी मां हेमा मालिनी के साथ देश विदेश के फिल्मों में उनके सेट पर भी जाया करती थी। उनकी फिल्म रिहाई, जो कि 1988 की शूटिंग जिसकी गुजरात में हुई थी, उसके सेट पर वो अपनी मां के साथ इतने सारे अभिनेताओं और उनके आसपास में काम करते हुए देखना मजेदार मानती थी। उन्होंने कहा कि मेरे फिल्मों में आने के बाद हम तीनों ही मॉरिशस में छुट्टियां मनाने गए थे। ऐसे में अहाना और मैं चाहते थे कि वो एक बीच बेब बने, लेकिन मां ने मना कर दिया और सनबैंड पर आराम कर रही थी। इसके साथ ही ईशा देओल ने हेमा मालिनी की परवरिश के बारे में भी बात की। उन्होंने कहा कि मां एक प्यारी और देखभाल करने वाली मां थी, लेकिन वो अनुशासन और शालीनता बनाए रखने को लेकर बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट थी। मां को देर रात घूमना बिल्कुल पसंद नहीं। उन्होंने हमें शॉर्ट्स या फिर स्पेगेटी टॉप पहनने से नहीं रोका, लेकिन हमारे लिए हमेशा से अनुशासन को लेकर बेहद सतर्कता बरतती थी। जब हम छोटे थे हम प्यारे बच्चे थे, लेकिन जब हमने 20 के दशक की शुरुआत तक टीनेज के दौरान वो कुछ बातें को लेकर सख्त हो गए, इसलिए हम उससे छुप छुप कर बातें करने लगे।